दोस्तों अगर आप अपनी Android TV को reset करना चाहते हैं हो सकता है कि आपकी TV hang कर रही हो या कुछ setting ऐसी change हो गई हो या आप अपने mobile screen को अपने TV पर काश नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे में अगर आप अपनी Android TV को reset करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ तो आप इस वीडियो के एंट तक बने रही है तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको settings के option में जाना है उसके बाद यहाँ पर आप नीचे देखेंगे यहाँ पर तो सबसे नीचे यहाँ पर आपको reset का option मिल जाएगा तो इस पर आपको click करना है जैसे यहाँ आप click करेंगे तो यहाँ पर दो option आपको मिलेंगे cancel और factory reset तो अगर आपके Android TV में कोई आपका data है important जैसे की photo, video, music जो भी है उसका आप पहले backup ले लीजिए उसके बाद आपको simple यहाँ पर factory reset पर click कर देना है तो अगर आपसे यहाँ पर factory reset पिन पूछा जाता है तो by default यहाँ पर 1234 या 0000 होता है तो मुझे अपनी TV को reset नहीं करना है तो मैंने आपको method बता दिया है कि किस तरह आप अपनी Android TV को reset कर सकते है उमिद करता हूँ दोस्तों कि वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा अगर आपको वीडियो पसंद आप तो इसे like और share कर दीजिए और चैनल कर आप मेरे पहली बार आए है तो इसे subscribe कर दीजिए मिलता है नेक्स वीडियो में Good Bye